सब्सक्राइब के निशान पर क्लिक करें और बेल का निशान दबाईए ताके नए वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके शुक्रिया मेरे भी कुछ खौबते बाबा पर मैं इस दुनिया से मू मोड चला सब खौब अदूरे चोड चला अब इस दुनिया से मू मोड चला सब खौब अदूरे चोड चला अब इन खौबों की दुनिया में मेरी याद को अपने दिल से लगाईए तुम को जिन्दा रहना है, मेरी याद को जिन्दा रहना है बिस्म आलाह आप देख रहे था और्दो वएब आफिसल युटीब चैनल मुझे आज अपनी इस तहरीर को लिखने के लिए कई बार सोचना पड़ा हर बार कलम उटाया मगर अपने एहसास इस कवसकपाती आवाज और अपने अंदर इस तूट पूट को तहरीर की शकल देना आज शायद बहुत मुश्किल काम है ये तकलीब ये करब सबसे बढ़कर वो एहसास जिसने हुजून को कौम बना दिया मैं बात कर रहा हूँ सानिया है पिशावर 16 दिसंबर जब पूलों के इस शहर में दिशिदगर्दों ने ये सोच कर हमला किया के शायद आज हूँ अपने मकस्द में काम्याब हो जाएंगे मगर वो ये बात बूल गए कि ये पाकिस्तान वो मुल्क है जिसका हर फर्द इस मुल्क की खातर अपनी जान दे सकता है मगर पेट दिका कर बाग नहीं सकता दिशिदगर्दों ने छे साल की मासूम खौला और स्कूल प्रेंसिपल ताहरा काजी को शहीद करके ये समझा कि शायद उन्होंने एक साल नसल का खातमा कर दिया है मगर वो बूल गए कि हम शहीदों का खून कभी राएगा नहीं जाने देंगे मुझे आज भी याद है जिस दिन ये अबसोसनाक वा क्या हुआ इसके कुछ देर बाद पूरे पाकिस्तान में एक सोक का समा था और हर बाजार हर दुकान सब बंद हो गए ऐसा महसूस हो राता जैसे एपिएस में शहीद होने वाला हर बच्चा हमारा बच्चा है मैं आज भी सर्दी के इस मौसम में इस महमून को तहरीर करते वक्त अपने अंदर कर्मी एक हिद्दत महसूस कर रहा हूँ वो बच्चे शहीद होकर जन्नत में चले गए लेकि जाते हुए हमारे दुश्मनों को ये पेगाम दे गए के हमारी पौच ऐसी बहादर और जर्री पौच है जिसके अंदर ऐसी सलाहियत मुझूद है के वो दुश्मन को गर में गुस कर मार सकते हैं हमारी पोच ने अफगानिस्तान और सरहत के इस पार दुश्मनों को एक वाज़ पेगान दिया कि हमारी खामोशी हमारी नर्मी नहीं खुदा शाहिद है इस वाके को तीन साल गुजर चुके है मगराच भी इस तकलीब करप और इसकी चेन को अपने दिल में महसूस कर रहा हूँ और इसकी चुबन को अपने दिल में महसूस कर रहा हूँ आज हर पाकिस्तानी की तरह इस सानिहा को याद करके मेरा दिल भी खून के आंसूर होता है आंकू से आंसू का सेलाब उमर्डाता है जो इस बात की वाज़ी दलील है कि हमारा जमीर आज भी जिन्दा है और बेहसियत कौम हम आज भी अपने मलक और इसके किसी गोशे में होने वाली देशिदगर्दी को महसूस करते हैं और एक दूसरे के साथ यक जा होकर दुश्मनों का मकाबला करते हैं मैं इस वक्त के पोजी से पसलार जर्नल राहीर शरीव का इंतहाई मुश्कूर हूँ जिन्होंने वक्त की निजाकत को समझते हुई अपरेशिन शुरू करने के इहकामात सादिर फर्माए दिश्यदगर्दों को पांच सी की सजाए दी और इस मुलक का अमन बहाल करने में एक मुश्र किवदार आदा किया आज मेरा सवाल इन लोगों से हैं जो हर बार यही कहते आएं कि गुट तालिवान और बैट तालिवान जो ये समझते थे कि शायद गुट तालिवान इनके साथ हैं और बैट तालिवान इस मुलक में अफरातफरी चाहते हैं लेकिन इस वाक्या के बाद मैं इस नतीजे पर पहुँचा के कुटा कुटा ही होता है चाहे वो पालतू हो या आवारा हम इस मुलक में गुट और बैट की नहीं बलकि अमन की और खुशी और बरी जिन्दगी की जमाना चाहते हैं इन लोगों से जो इस मुलक की जामेन हैं मैं कहता हूँ बहुत कुछ मैं कहना तो बहुत कुछ चाहता हूँ पर दुकी भी हूँ मगर अलफास की इस केद बनने मुझे मज़े मजबूर कर दिया मगर आखिर में सिर्फ इतना कहूंगा कि तुम कल भी हमारे दिलों में थे हमेशा हमारे दिलों में होंगे मत समझो कि हमने तुम को बला दिया आखिर में कुछ अशगार पाक पोच के नाम महबत के सभी जजबे तुम्हारे नाम करता हूं मुहबत के सबी जजबे तुम्हारे नाम करता हूँ वफा के दिल नशीकिस से तुम्हारे नाम करता हूँ सजाया है जिन्हे मैने मुहबत के गुलाबों से तरू ताजा वगुल दस्ते तुम्हारे नाम करता हूँ तरू ताजा व गुलदस्ते तुम्हारे नाम करता हूँ कहा गुलने अकीदत से वतन की चूम करमिटी मैं अपने चांद से बेटे तुम्हारे नाम करता हूँ मैं अपने चांद से बेटे तुम्हारे नाम करता हूँ